जो हमारे मार्गों को रोके हम उसको शत्रू द्रिष्टी से देखने लगते हैं लेकिन वो शत्रू ही होता है जो हमारे अंदर की सुप्त पड़ी हुई उज्या को जागरित करने का कारे करता है वो शत्रू ही होता है जो हमें सीमित दाइरे से निकाल कर असीमित दाइरे की ओ ले जाने का प्रयास करता है तो इस नाति शत्रू जो होता है वो तिरसकार का पात्र नहीं नमसकार का पात्र होता है तो अपने शत्रू को नमसकार करके देखिए वो आपका परिशकार करतेगा तो जो शत्रू दृष्टी का जो महत होता है तो उस तरीके से मैं इस चीज़ को लेता हूं और मुझे ये इसलिए अद्भुत लगता है ये करदार रावभ का. देखें, मैं किसिभी करदार को जो करता हूं उसमें मेरी पूरी कोशिश होती है कि आशुतो शिराना को खतम करने का मैं प्रयास करता हूं. कि आशुतो शिराना समाब हो जाए जब आशुतोर्ष राना समाप्त होगा तो फिर जो हिस्सा बचेगा वो वो किरदार होगा और मैं कभी भी किरदार की बॉड़ी को नहीं पकड़ता हूं उसके थौट प्रॉसस को पकड़ने का प्रयास करता हूं उसकी मानसिक्ता के साथ अपने आपको जाल करने का प्रयास करता हूं हेलो और मेरा नाम अपेक्षा प्यादर्ष नी है और टोड़ी आपका प्रफॉर्मनस है हमारे राम जो आपका प्ले है उसमें और इसी से संबंदित आज हम आपके चारेक्टर के बारे में थोड़ा बात करना चाहता हूं थिदे अबर टोड़ीति आपके बाते हैं यह न बटोड़ीति आपके यह लेकिन को यदी जानना हो आपको तो रावड की बिश्टी से लेखना चाहिए यह इस फिलोसोफी मेरा पूरा बिश्वास है और रावड जिनके लिए लिगे लिए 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 रॉस्वास जिनके समादान के लिए, जिनकी समापती के लिए हम परमात्मा श्री राम को विश्णु का उतार मानते हैं, भगवान विश्णु का, तो अगर वो निराकार की विरादरी से साकार की विरादरी में जन्म लेते हैं, तो निश्चत रूट से कोई एक इतना योग वेक्ति होग जो कही ना कही परमात्मा के सवा किसी अन्न के द्वारा संतुलित नहीं किया जा सकता होगा तो मेरी जो रुची थी उनकी उस किस्म की दिविदा में थी कि जितनी उनके अंदर विद्वत्ता थी जितना उनके पास ज्यान था जितनी उनके पास समर्पन थी जितना उनके उनक को अपने जग्ञान का तो एहंकार हो गया लrakिन उनको अपने एहंकार का जग्यान नहीं हो पाया तो वह देखेंगे न हम क्यांत्र है तो हम पाएंगे तो अपने आपंने आप PAUL मेंहें दोड़्येयर के लिए होतीए क्ए मेरा यह मानना है कि जब आप आप अपनी वासनाव को नियंत्रत करते हैं, तो आप राम हो जाते हैं, लेकिन जब आप अपनी वासनाव से नियंत्रत होने लगते हैं, तो आपके वही गुण बता है, आपके वही गुण कहीं नहीं आपको रावड की दिशा में ले जाते हैं, तो हमारे जीवन में और दशमुक्त है कि दश्रत के ऊपर विज़े प्राप्त करता है तब हो कहीज न कहीं नर होते हुए नराण की ख्याती को अप्लगत हो जाता है तो न हमारे यह जो श्रीर है यह जो श्रीय कृद्धु को यह प्रिए हममआरे उन्दर प्र यात्राअइं द गात्र से ईतक हु यहांक चूरा है याक। अमने फिल पर द सम्ट। नाकांग्शाओं के उपर तो फिर जगत हमारे अंदर भगवत्ता या हमारे अंदर हमको नायरान होते हुए नर होते हुए भी लोग हमारे प्रती आद्रेह भाव से और बंदनीह भाव से मर जाते हैं तो मैं इसको इस तरीके से लेता हूं इसलिए रावड का जो चरित्र है यह रावड को जो व्यक्तित्र है वो आप देखें कि कितना विलक्षन चरित्र होगा क्यों कि शत्रु क्या करता है रावड रामचंदर जी के शत्रुते शत्रु को अक्सर हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारे रास्ते की बाधा हो जो हमारे मार्गों को रोके हम उसको पड़ी हुई उज्या को जागरित करने का कारे करता है। वो शत्रु ही होता है जो हमारे एहंकार को पुष्ट भी करता और हमारे एहंकार को नश्ट भी करता है। का पात्र नहीं नमस्कार का पात्र होता है। तो अपने शत्रु को नमस्कार करके देखिये, वो आपका परिश्कार करती है। तो जो शत्रु दृष्ठी का ओ उता होता है। तो इस तरीके से धिम्यें कूत और इस्थी द्रखे का правильно के कि आप देखिए लोग परमात्मा श्री राम से की आराधना करके उनसे जुड़ते हैं और रावड उनमें से है जो उनसे लड़कर हमेशा के लिए जुड़ गया है तो कुछ लोग ज़ोड़कर आपस में लड़ते हैं। और कुछ लोग आपस में लड़कर हमेशा के लिए, सदेब के लिए जोड़ जाते हैं। इस नाटक में आप जो परफॉर्म करते हैं, तो थोड़ा as an actor अपनी process के बारे में बताएंगे कि आप कैसे इस चीज़ को embody करते हैं देकि मैं किसी भी किरदार को जो करता हूं उसमें मेरी पूरी कोशिश होती है कि आशुतो शराना को खत्म करने का मैं प्रयास करता हूं कि आशुतो शराना समाप तो हो जाए जब आशुतो शराना समाप तो होगा तो फिर जो हिस्सा बचेगा वो वो किरदार होगा और मैं कभी भी किरदार की body को नहीं पकड़ता हूं मैं उसके thought process को पकड़ने का प्रयास करता हूं उसकी मानसिक्ता के साथ अपने आपको जाल करने का प्रयास करता हूं मेरी पूरी कोशिश होती है कि कोई भी चीज करने के पहले स्वैम को मिटा दीजे आप स्वैम को मिटा देंगे तो आप देखेंगे कि कुछ बंके निकल के आ जाएगा और वो अनोखा होगा आनन्दे तो मेरी प्रक्रिया पूरी की पूरी वही होती है। और एक मनुष्य करना तो उस पूरी यात्रा को मैं कैसे देखता हूं क्योंकि मेरा बात में अकंड विश्वास है कि राम परम परम परमात्मा हैं बड़ा आदमी कौन होता है जिससे मिलके आपको बड़े पन का एहसास हो उसे आप बड़ा आदमी कहेंगे लेकिन जिससे मिलक हमें निश्चित रूप से रूपांत्रण होना चाहिए और वैसा रूपांत्रण होना चाहिए कि हो सकता है कि हम उसकी उन परतों को सामद्य मनुष्व होने के कारण ना समझ भा रहे हूं लेकिन परमात्मा राम की उपस्तिती में वो पूरा को पूरा वातावरन कैसे अब तो वो इंग्लिश में भी आ गई है, तमिल में भी है, तेलगू में भी है, बंगला में भी उसका ट्रांसलेशन हो चुका है, और हिंदी में तो है ही, तो उसमें पूरी की पूरी वो यात्रा है कि राम कहके ही, कि अगर मान लीजे वनवास हुआ है, तो ऐसा क्या हुआ? कि राम को अपने हिर्दे से अपनी आत्मा से प्रेम करने वाली कह कई, अचानक राम के लिए वनवास मांग बैठी और अपने पुत्र भरत के लिए राज मांग बैठी, तो क्या कारण रहा? ऐसा क्या कारण रहा? जिन्होंने माता के रूप में, पतनी के रूप में या किसी भी अवस्था में इस्त्री को हमेशा इस्तुत्य और प्रणम में माना हो, ऐसा क्या घटित हुआ? ऐसा क्या हुआ कि शूर्प नखा को इस बात के लिए कि उसने अपना प्रणय निवेदन किया, जो कि किसी भी व्यक्ती को कोई व्यक्ती कर सकता है और उस प्रणय निवेदन के कारण उसको अपने नाकान काटने पड़े तो कहीं ऐसा तो नहीं, कि पूज वालमी की जी कु और उस अमरित कुंड को सुखा के परमादमा श्री राम ने कहीं ना कहीं रावड का शमन किया, तो वो किस अमरित की बात करना है, तो ऐसे तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए उस पूरी कथा को तो उसमें मनुवग्यानिक पक्ष आपको मिलेंगे, उसमें भावनात् की सबसे highly well equipped army का king है, और वो उस army को counter कौन कर रहा है, श्री राम के साथ की बंदर भार्मों की आप्रशिक्षित सेना, तो एक आप्रशिक्षित सेना, सू प्रशिक्षित सेना को समाप्त करको उसको उपर वजह प्राप्त कर ले, तो इसका मतलब है कि लीडर्शिप की जो quality ह होती है, कि कैसे आप अपने आपको लीड करते हैं, राजा और नायक के बीच में क्या अंतर होता है, वो तमाम चीजों इन तमाम पक्षों को और विंदूों को ध्यान में रखते हुए रामराज्य लिखी गई है, और सबसे आनद का विशा यह है कि हिंदी की best seller है, और उसक है कि मतलब थोड़ा आपने इसके बारे में पहले भी बताया पर थोड़ा और अगर आप डीटेल में बताया कि क्या राम और रावन के जो चैरेक्टर्स हैं उनको बहुत लोगों की एक टेंडेंसी होती है बाइनरी में समझने की, क्या आपको लगता है कि यह चैरेक्टर स अपयोविता ही या उसका ओचिती ही तक सिद्ध होता है जब वो हमारी व्यथा का शमन कर सके कोई भी कथा जो होती है वो आपको एलिवेट करने के लिए की जाती है एक व्यक्ति के रूप में समाज के रूप में तो यह मेरा अपना व्यक्ति के तरूप से मानना है कि राम क कि परमात्मा श्री राम के चरण जितने पूजने हैं उतने ही आवशक उनके आचरण भी है तो हम उनके चरण तो पकड़ लेते हैं लेकिन उनके आचरण भूम धारण नहीं कर पाते हैं जबकि वो पूरी की पूरी कथा जो कहलती है वो उन्होंने नरावतार में किये तो नर होते हुए जब उन्होंने वो सारी चीज़ें कही हैं तो उसका संकेत वो ये देते हैं कि आप भी नरहें मनुश्य जाती के हैं तो आपके भी ये सिलेवस के अंतर के चीज़ें आती हैं और आप आप चाहें, आपके अंदर द्रस अंकल्प शक्ति हो, आपके दिमाग में सफाई हो, आप स्वच्छों हो, आपकी द्रिष्टी निर्मल हो, आपके जीवन में देश्यों की क्लारिटी हो, तो आप निश्चित रूप से, उन समस्त बाधाओं से, बिना अपना शरण किया है। यह हमारे अंदर नीती, अब मान लिएकिने वर्दान मांगा और वह बन चले गहाए। तो यह क्या बात है? कि हम अपने पिता को दशरत मानने हैं, हम अपनी मा को कोशल्या के जैसा महत्व देने लगें, हम अपने भाईयों के साथ भरत लक्षमाण शत्रुवन जैसा व्यवहार करने लगे हम अपने मित्रों के साथ जैसे राम सुग्रीव के साथ खड़े रहे हैं या जैसे सुग्रीव राम के साथ खड़े रहे हैं अगर इस तरीके का व्यवहार करने लगें तो हम देखेंगे कि हमारे जीवन में कहीना गहीन रामराजी की सुष्टी हो जाए अन्यता कथाओं के तौर पर हम पढ़ते जाएंगे और कथा पढ़ने के बाद अगर हमारी व्यथा का निदान नहीं हुआ तो फिर वो कथा की उपियोगता की उपर कालांतर में प्रश्ण चिन्न लगा देंगे और लोगों को यह लगेगा कि वो सिर्फ कथा थी कल्पना थी उसके नदर सत्त कहीं नहीं था जबकि सत्त के सारे सारे तत्त इसके अंदर मौझूद है तभी कहीं न कहीं इतने वर्शों से, इतने योगों से एक किसी चरित्र की कथा हमारे और आपकी जीवन में चलती चलिया एते हैं पर जैसे आपने अपने जीवन में पढ़ने के लिए नहीं है अगर उनको पढ़ गे धरन कर सके और अपने जीवन में इसको उतार सके तो मुझे लगता है कि अधिक, यहान के मार्ग पर चलेंगे पर जैसे आपने अलिवियेशन की बात की कथाओं से, रामायन के कई सारे वर्जिंस हैं, मतलब बहुत, I think, almost 300 से जादा वर्जिंस हैं, और ऐसे कई वर्जिंस यह भी हैं, जहां पर रावन का किरदार जो है, वो हीरो माना जाता है, ऐसे कम्यूनिटीज भी हैं, जहां पर रा मेरा अपना ये मानना है, कि रावर गंदर हीरो क्यालिटी तो होंगी, एक होता है नायक और प्रतिनायक, अब नायक और प्रतिनायक क्या है, जो समाझ के साथ चले, उसे आप क्या कहते हैं, नायक नायकत उसमें भी है और एक होती है इस्तिति को जो समाज के आगे चली तो राम का जीवन अगर आप देखते हैं तो राम और रावट दोनों ही महानशे बग्द, दोनों ही शक्ति के उपासक, दोनों ही प्रकांड विद्वान, दोनों ही उतने ही धुरंदर अगर हम तो अगर हम देखेंगे तो पूरी की पूरी अपने जीवन के प्रती जो दृष्टिकोन है राम की यात्रा सिंधासन से साधना की तरफ है और रावड की यात्रा साधना से सिंधासन की तरफ है अगर उस को उस दृष्टिकोन से हम देखेंगे तो जब आप सिंधासन पर ब भी संग्षान कर देता है सोझाओ भी आदेश की जैसे धुनित होते हां कर देखे हैं Okay, सत्ता का वीकंद्री कर लिए और परमात्म राम कर लेना सत्ता का विकेंद्री करण कर दिया कि अगर वहां से निकलते हैं चित्रकूट से जाए निशात से मिलते हैं तो निशात की सत्ता को वो निशात को सक्षम मनाते हैं शबरी से मिलते हैं तो शबरी को सक्षम मनाते हैं वो सुग्रीव से मिलते हैं तो सुग्रीव में किशकंदा उसको जीत के देते हैं लेकि सुग्रीव को सक्षम मना देते हैं उसने जितने भी सामराजियों को पर विजे प्राप्त की सबको उन्होंने अपने एक आधीन करने में विश्वास रगता है और राम स्वाधीन में विश्वास रखता है तो बस सिर्फ उस दृष्टी कोण के अंतर के कारण हमको परिणाम समान quality होते हुए भी heroic quality होते हुए भी परिणाम उसके भिन्न प्राप्त हो थोड़ा आपके जो experiences रहें उसके बारे में बात करते हैं आपने अपनी journey NSD से शुरू की आपने थीटर से शुरू किया फिर आप सिनमा में गए और अब आप वापस थीटर में आप लोग आपने शुरू होता है थीटर में और शिर्फोर्मेंस देखे परफॉर्मेंस के तौर पर अगर आप देखेंगे तो कलाकार चाहे सिनेमा हो थीटर हो या टेलिविजन हो या OTT हो इन सब पर तो आप अपनी कला को ही प्रस्तुत करने तो यह सारे के सारे जो हो मीडियम हो सकते हैं किस चीज के मीडियम है किस चीज को ट्रांसपोर्ट करने के आपके आर्ट को अगर हम यह सोचें कि फिल्म के उपर अब इने दूसरा होगा और मंच के ऊपर अभिने दूसरा होगा तो फिल्म के उपर भी आपको सच्चाई के साथ उसकुरदार को निभाना पड़ेगा तब वो के लिए जब आप प्रते पल के सत्त के लिए आपको सजग रहना पड़ता है अपनी पांचों इंद्रियों के साथ क्यों कि उसमें आप एक भी एरर मुमेंटरी एरर भी अगर होता है तो आप पूरी की पूरी कृति के ऊपर कहीं ना गई उसका सुर्ण तो आपके अंदर थे कि आपको सिर्फ अपना ही ध्यान नहीं रखना है आपको अच्छा और वो जो एरर हैं जरूरी नहीं कि वो आपके ही हो आपके को एक्टर के भी हो सकते हैं लाइव तो उनको अगर कवरब भी करना है तो आपको सजग रहना पड़ेगा सतर्क रहना पड़ेगा ताकि एरर ह होते हुए भी दर्शकों तक error ना समझ में आए उनको लगे कि यह उसी चीज़ का हिस्सा है कि आप लह के साथ लह मिले आके चल रहा होता है इसको आप ऐसे मान सकते हैं कि एक होता है कि जब आप cash counter होता है और एक होता है कि आपको credit में मिलता है तो जो सुख cash counter का होता है कि आपने अभी मिठाई बेची और आपको आपके गल्ले में पैसा आ गया और एक होता है कि जब हमने बुक की हवा में गया पैसा और हवा में पहुंच गया पैसा आपको पाद मिठाई के डबा आ गया तो यह केकि आपने जो किया आपको ततकाल उस चीज प्रतियुत्तर मिलने वाला तो जो कहीं ने घ なखेर प्रदर्शन की प्रदर्शन की पूरी आत्रा हो तो एक दूसरे के अगर आप देखेंगे तो एक दूसरे के पूरक हैं और आप उसको यह मान के चलें कि उसको आप थेटर को यह कह सकती है को घर का अकाड़ा है जहां पर पहलवान तयार होता है अपने आपको ऑलम्पिक में परफॉर्म करने के लिए तो मैं चुकि डैग्राउंड हमारा वह सिरफ अपने कोइक्टर्स के साथ ही निए जो दर्शक भी बैखे होते हैं उनके साथ भी आपको अपनी ब्रीधिंग पैटर। मिलानी होते हैं उनकी श्वासगती के साथ आपको अपनी श्वासगतीका नूमेल इस्थापित करना होता है जब आप तालमेल इस्थापित कर पाते हैं, लै से लै मिला पाते हैं, सब बंगो का अलग sound करते हैं, गिटार का अलग sound करते हैं, यह सब अलग-अलग साउंड करते हैं, इनके धानियां अलग-अलग हैं, लेकिन इनके सुर अगर एक ना हो और यह एक सुर में अगर ना बजाएं, सिंफनी अगर ना हो, तो आप देखेंगे कि वो कितने ही बड़े जादूगर आपके इंस्टुमेंट क्यों ना हो, वो पू पूरी की पूरी स्थिती को विगाड़ देता, तो कहीं न गहीं इसको आप बिलकुल वैसा ही जो गलबंदी के तौर पे ले सकते हैं, कि को एक्टर के साथ एक्टर के तालमेल तो ही, लेकिन साथ में यहां पे जो दर्शक बैठे हुआ हैं, उनके साथ भी आपकी तालमेल ह जा रहा है, उसके साथ भी आपका तालमेल है, तो ताल से ताल मिलाने की जो प्रक्रिया होती है, सुर से सुर मिलाने की जो प्रक्रिया होती है, तो वो इसमें आपके पास बहुत सारे अफसर होते हैं, और आपको पूरे समय यह जागरित रखता है, सिनेमा में आपके पास यह हो जाती है कि पंद्रा मित का शौट है आपने दिया उसके बाद आपके पास मीत नहीं है थेटर में कि अगर के साढ़े तीन गंटे मेरे रिब्त वा पूरे के पूरे वह रहा है तब तब तक आप मी टाइम, आपको पूरा समय आपको वही के जिन आप रहे हैं, तो इस पर्टिकुलर प्ले के बारे में बात करते हैं, इसका जैसा रिसेप्शन रहा है और जितना अप्रिसियेशन आपके चारेक्टर को मिला है और थोड़ा बहुत अगर आप बताएं कि ओडिय आपके चारेक्टर के लिए और क्या आपको लगता है कही ना कहीं आपने जैसे बात की कि आप राम के चारेक्टर को बेटर समझने के लिए रावन परफॉर्म करते हैं तो क्या आपको लगता है कि अगर आप राम का चारेक्टर परफॉर्म करते हैं तो क्या वो बहतर रहत ते सब्स्क्राइन के राम्राज को में झाले things. तो अब किसको मुझे अपने आपको करके देखना था तो रावण मुझे करना था और चुंकि यह बच्पन की साथ थी तो हमने का कि सबसे पहले मैं इसको अपनी साथ को करता हूं उसके बाद निश्चित रूप से कुछ करदार है जैसे कृष्ण का करदार है मैं आपको इतने कम समय में छह महने के अंतराल में हमने उसके जब आपका यह राइट अप मुझे पता नहीं कव आएगा लेकिन दशहरा बारा ऑक्टूबर को हमारा सौवर शो होने वाला है और यह सारे के सारे टिक्टिट शो हैं हमने दिल्ली किया हमने मुंबई किया हमने जैपूर अगर आप देखें तो जो इसका जिस तेजी के साथ कि छह महने मने इस नाटक के लावा और कुछ काम किया ही नहीं है और सौवा शो हम जो है और मुझे लगता है कि भारत में किसी भी प्ले के इतनी रफ्तार से इतने ज्यादा शो तो यह अपने आप में बहुत बड़ा र अगर आप आयोध्या दिखा रहे हैं यदि अगर आप रावड की लंका दिखा रहे हैं तो आप उसको कमजोरी के साथ उसको जो इसकी दिविता और भविता है वो तो आपको प्रसुत करनी पड़ेगी तो प्रोड़क्शन महंगा होता है इसकी टिकेट्स बहुत महंगी है लेकित सारे के सारे टिकेट्स जो हुआ हैं वो हाउस पैक गए हैं और वही कारण रहा कि दर्शकों ने इतना प्रेम दिया इतना प्रतिशाथ दिया इतनी सरहना दी कि लोग चार-चार-पांच-पांच बार आकर देखते हैं अगर कोई हस्बेंट देख गया तो वो अगल के सारे लोग और आज के दौर में अपिक्षा खास करके जब हम 30 या 35 सेकंड की रील का हमारा कॉंसेंट्रेशन का स्पैन है उसमें सवा तीन गंटे विदाउट ग्रेक नाटक में लोग बैठे रहें और नाटक समाप्त होने के बाद कर्टिन कॉल के बाद भी उठके जाने के लिए तहियार ना हो तो आप इससे अंदाज लगाईए कि कितना प्रेम हमारे हमारे राम को मिला होगा तो यह बहुत कृपा है गुरुदेव भगवान की बहुत कृपा है दर्शकों की कि उन्होंने इतना इतनी सरहना वो दे रहे हैं और उनहीं के कारण यह सम्भ हो पा हमारा दक्षन में हैदरबाद में 2100 की केपैसिटी का और आडिटोरियम था और आप विश्वास करेंगे कि जिसको कहते हैं कि 105% हाउस पैक वो रिस्पॉंस हमें दक्षन भारत में मिला तो अपने आप में हम किसी भी शहर में जब जा रहे हैं तो हम यह देख रहे हैं कि ल आपने बहुत ही आइकॉनिक क्यारेक्टर्स प्ले किये हैं संगर्श या दुश्मन जैसे तर्मों में जहां पे मतलब लोगों के जहन में रहे गई है वो जो आपने जो किरदार में और थोड़ा सा इसके बारे में अगर आप बताएं कि क्या आपको ऐसा लगता है कि जो ए जबा zij कि जो आपको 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 एसा लेकिन चैलींजिंग तब हो जाता है कि वो संसार के लिए नेगेटिव ए विलिन लेकिन वो जो character है वो अपने आपको hero मान रहा है और बड़े positive दिर्ष्टिकौन से जीवन को जी रहा है तो negativity को positive attitude के साथ या positive light में play करना without losing his negativity, it's quite a difficult job.